बीस अप्रेल यानि आज यूपी बोर्ड दसवी और बारवी का रसल्ट जारी कर दिया जाएगा यह जानकारी उत्तरप्रदेश माध्यमिक शिक्षा परिशद ने दी है परिणाम दो पहर दो बजे यूपी बोर्ड मुख्याले में गोशित किया जाएगा परिख्षा में टॉप करने वालों को विधायक बनाया जाएगा यह सुनकर आप भी चौक गए ना यह हम नहीं कह रहे हैं यह बात बीजेपी के विधायक कह रहे हैं क्या है पूरा माजरा विस्तार से समझाते हैं दरसल आज दो पहर दो बजे यूपी बोर्ड का रिजल्ट आने वाला है जुसे लेकर रामपूर से बीजेपी के विधायक आकाश व सकसेना ने एक पोस्ट किया है बीजेपी विधायक ने टॉप करने वाले चात्रों चात्राओं के लिए बड़ा एलान कर दिया है उन्होंने पोस्ट के जरिये कहा है कि टॉप करने वालों को विधायक बनाया जाएगा उन्होंने सोशल मीडिया प्लाटफाम एक्स पर लिखा है योपी बोर्ड वर्ष 2024 का हाई स्कूल एवं इंटरमीडियेट का परिक्षाफल आज दो पहर दो बचे गोशित किया जाएगा पिछली बार की तरह इस बार भी जो विध्यारती रामपूर से अधिक्तम अंख प्राप्त करेगा उसे एक दिन का विधायक बनाया जाएगा रामपूर समेट प्रदेश के सभी छात्र छात्राओं को बहुत बहुत शुप कामनाई यानी रामपूर में जो भी टॉप करेगा उसे एक दिन का विधायक बनाया जाएगा बीजेपी विधायक अकाश सकसेना का सुशल मीडिया प्लाटफॉर्म एक्स पर लिखा गया ये पोस्ट बहुत जादा पढ़ा जा रहा है बता दें कि माध्यमिक शिक्षा परिशत के सचीव दिव्यकांध शुकल ने साल 2024 की हाई स्कूल और इंटर्मेडियेट परिख्षा का रिजल्ट शनिवार दो पहर दो बजे तक घोशित करने की जानकारी दी है रिजल्ट माध्यमिक शिक्षा परिशत की वेबसाइट upmsp.edu.in और nic की वेबसाइट upresults.nic.in पर देखा जा सकता है सूत्रों के मताबिक रिजल्ट जारी होने के पहले बोर्ड ने प्रदेश और जिलास्तर के टॉपर्स की लिस्ट तयार कर ली है यूपी बोर्ड के परिक्षा में नकल की सकती के चलते करीब 3 लाग से जादा बच्चों ने परिक्षा छोड़ दी थी